नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी यूट्यूग चानल हाई रेव इंडिया में। आज हम बात करने वाले हैं साथ सबसे बढ़िया इलेक्टरिक कार्स के बारे में जो इंडिया में 2020 और 2021 को लॉंच होने वाली है। आज हमने अपने इस वीडियो में लाइक का टार्गेट तीन हजार का रखा है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पह आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा ताकि हमें आने वाली वीडियो बनाने के लिए इंस्पिरेशन मिलती रहे दोस्तो इस साल 2020 में आटो मुबाइल कमपनिया कई इलेक्टरिक कार लॉंच करने वाली हैं भारतिय बाजार में इलेक्टरिक कार पेश करने की होड में मारुती सुजुकी, टाटा मोटर्स, एमजी मोटर और निसान जैसी बड़ी आटो कमपनिया शामिल है आज हम आपको बताएंगे कि कौन सी गाड़ी सबसे बड़िया रहेगी इंजन और फीचर की भी पूरी जानकारी दी जाएगी किस कमपनि की कौन सी कार भारतिय बाजार में कब दस्तक देने वाली है देश में इलेक्टरिक वेइकल्स पर फोकस बढ़ रहा है कम्पनिया अब लगातार भारत्य बाजार में इलेक्ट्रिक गाडिया लॉंच कर रही है जन्वरी में दो इलेक्ट्रिक SUV देश में लॉंच हुई जिन्हें Tata और MG जैसे दिगज कम्पनियों ने बाजार में उतारा है हाला कि भारत में अभी इलेक्टरिक गाड़ियों की संख्या से मीथ है लेकिन अच्छी बात ये है कि इनकी संख्या बढ़ रही है इलेक्टरिक गाड़ियों में लोग सबसे पहले रेंज यानि फुल चार्ज पर तै करने वाली दूरी देखती है यहां हम आपको भारते बाजार में उपलब सिंगल चार्ज पर सबसे ज़ादा दूर तक चलने वाली टॉप सेवन इलेक्टरिक कारों के बारे में बता रहे है नमबर वन टाटा नेक्सोन ईवी टाटा मोटर्स की पहली सब कॉम्पैक्ट इलेक्टरिक एसुवी कार टाटा नेक्सोन ईवी नए साल 2020 में बाजार में आई लेकिन अभी इसकी बिकरी लॉगडाउन की वज़ा से रुकी हुई है बहतर जानकारी के लिए बता दे कि पिशले साल कमपनी ने 19 दिसम्बर में इसे लॉँज किया था ये टाटा की पहली इलेक्टरिक कार है जिसे नई जिप्टरोन इलेक्टरिक पावर ट्रेन टेक्नोलोजी के साथ बाजार में उतारा गया है टाटा नेक्सोन इवी स्टैंडर्ड पर आधारित है लेकिन इलेक्टरिक कार में कोई बदलाव किये गये है नेक्सोन इवी नेक्सोन इलेक्टरिक में 30.2 किलोवैट बैटरी पैक दिया गया है जो 129 होर्स पावर की पावर और 254 न्यूटन मिटर का टॉर्क देता है कमपनी ने इसमें लिथियम आयन बैटरी पैक दिया है जिसे खास तोर पर भारत्य सडको और वातावरन को ध्यान में रखकर टेस्ट किया गया है इस बैटरी पैक को IP67 रेटिंग मिली है जिस पर पानी और धूल का असर नहीं होता वही बैटरी पैक में लिक्विट कूलिंग फीचर मिलेगा ताकि गरम तापमान में भी बहतर परफॉर्मेंस मिले टाटा मोटर्स का दावा है कि एक बार फूल चार्ज होने पर नेक्सोन इवी 300 किलो मिटर तक चलेगी इसकी कीमत 15-17 लाख रुपई के बीच रहने की उम्मिद है नमबर 2 टाटा अल्ट्रोज टाटा मोटर्स ने अल्ट्रोज इवी को पहली बार 2019 जनेवा मोटर शो में पेश किया था टाटा की इस इलेक्ट्रिक कार को भी नई जिप्ट्रोन इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन टेकनोलोजी के साथ बाजार में उतारा गया है टाटा निक्सोन इवी में भी इसी टेकनोलोजी का इस्तमाल किया गया है कम्पनी ने Altrose EV को alpha platform पर तयार किया है इस कार में वही design का इस्तमाल हुआ है जो Altrose के petrol model में दिया गया है कम्पनी ने Altrose EV के बारे में technical जानकारी का खुलासा नहीं किया है हालाकि ये Nixon EV की तरह हो सकती है Nixon EV का motor, 129 PS का power और 245 Newton-meter का torque पैदा करता है इसमें 30.2 किलोवैट बैटरी पैक मिलता है साथ ही पावर ट्रेन कार में दो ड्राइव मोड मिलते है ड्राइव और स्पोर्ड्स इस कार में फास्ट चार्जिंग की सुविधा मिलेगी अल्ट्रोज इवी को फास्ट चार्जर की मदस से एक घंटे में 80 फीसदी तक चार्ज की आ जा सकता है कमपनी का दावा है कि अल्ट्रोज इवी फूल चार्जिंग के बाद 250 से 300 किलिमेटर की दुरी तैय कर सकती है टाटा मोटर्स अल्ट्रोज इवी की कीमत 13 लाख रुपए से 15 लाख रुपए तक रख सकती है महिंद्रा के यूवी 100 एवी महिंद्रा के यूवी 100 एक कॉम्पैक्ट हैजबैक इलेक्ट्रिक कार होगी कमपनी ने इसे पिछले साल 2019 के आटो एक्स्पो में शोकिस किया था इसे लगभग फाइनल मॉडल माना जाता है इसमें 40 किलो वैट एसी इंडेक्शन मोटर और इविरिटो वाली 72 वोल्ट लिथियम आयन बैटरी दी जा सकती है कार सिंगल चार्ज में करीब 140 किलो मिटर का सफर तै करेगी इसके आलावा इसके बैटरी को सिर्फ एक घंटे में 80 प्रतिशक तक चार्ज किया जा सकेगा इसकी अनुमानित कीमत करीब 8 से 10 लाग रुपे की बीच हो सकती है नमबर 4 महिंद्रा XOV300 आटो एक्स्पो 2020 में महिंद्रा XOV300 को पेश किया गया है आटो एक्स्पो के बाद इस कार को पहली बार सडक पर टेस्टिंग के दोरान देखा गया है महिंद्रा की ये गाड़ी पहली लंबी रेंज वाली इलेक्रिक SUV होने वाली है कंपनी ने इस कार की घोशना बहुत पहले कर दी थी महिंद्रा XOV300 इलेक्ट्रिक को टेस्ट करते देखा गया है जिसे पता चलता है इसके डिजाइन को इसके पेट्रोल मॉडल जैसा ही रखा गया है महिंद्रा XOV300 इलेक्ट्रिक की तकनी की जानकारी अभी तक सामनी नहीं आई है लेकिन इसे ब्रैंड के नए EV आर्किटेक्चर मेसमा 350 पर तयार किया जाएगा सिंगल चार्जिंग में चलेगी 350 किलोमेटर महिंद्रा XOV300 सिंगल चार्ज में 350 किलोमेटर का रेंज प्रदान करने वाली है इसके साथ ही इसमें फास्ट चार्जिंग की सुविधा भी दी जाएगी पावर के लिए सब कॉम्पैक्ट SUV XOV300 में एलेक्टरिक पावर ट्रेंड का इस्तिमाल किया गया है E-XOV300 SUV में 350 वोल्ट और 380 वोल्ट पावर ट्रेंड का विकल्प मिलेगा E-XOV300 में बंद ग्रिल और रैप राउंड हेड्लैम्स दिये गए है कार में हेड्लाइट्स के आसपास और बंपर पर नीले रंग है इसमें A और C पिलर्स को काले रंग जबकि B पिलर्स को ग्रे रंग का रखा गया है मारोती अपनी पॉपुलर मिनी MPV कार वेगन आर की इलेक्ट्रिक वर्जन की टेस्टिंग कर रही है तकरीबन 50 से ज़ादा वेगन आर इलेक्ट्रिक कारों की इन दिनों देश भर में टेस्टिंग चल रही है वैगन आर एवी देश की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कारों में से एक होगी रिपोर्स के मताबिक इलेक्ट्रिक वैगन आर में 72 वोल्ट सिस्टम और 10-25 किलोवैट का बैटरी पैक होगा वही वैगन आर एवी सिंगल चार्ज में 200 किलोमेटर तकी दुरी तै करेगी वैगन आर एवी की खासेत होगी कि ये डिसी चार्जर से मात्र 40 मिनिट की चार्जिंग में 75-80 प्रतिशत तक चार्ज हो जाएगी इसका मतलब ये होगा कि 40 मिनिट की चार्जिंग में कार 150-160 किलोमेटर की दुरी तै कर सकती है इसकी अनुमानित कीमत 7-10 लाख रुपए के बीच होगी नमबर 6 निसान लिफ ने दुनिया के सबसे ज़ादा बिकनी वाली इलेक्टरी कार का खिताब अपने नाम कर लिया है हाल ही में कमपनी ने अधिकारी घोशना करते हुए बताया की 2010 से लिकर अब तक निसान लिफ की 4 लाख से ज़ादा यूनिट्स की बिकरी हुई निसान लिफ का 1st generation model साल 2010 में लौंच किया था हाला की लौंचिंग से लेकर 2014 तक इसके सिर्फ 1 लाख यूनिट की बिकरी हुई थी जबकि 2 लाख यूनिट बिक्री का आकड़ा पार करने के लिए कमपनी को एक साल का और समय लगा हाला कि पिछले साल तक कमपनी 3 लाख कारे बेच चुकी थी निसान लिफ्ट को जापान और ब्रिटेन जैसे देशों में बनाया जाता है जिससे 50 से जादा देशों में बेच आ जाता है कमपनी अन्य देशों में भी इसे लाउंच करने को लेकर काम कर रही है पिछले साल निसान लिफ्ट को यूरोप की बेस सेलिंग इलेक्री कार के तौर पर चुना गया जिसके बाद ये नॉर्वे की भी सबसे जादा बिकने वाली इलेक्री कार बनी निसान में सेकंड जन्दरेशन लिफ्ट को साल 2017 में लॉंच किया जो भारत में बिकने वाली निसान माइकरा की थीम पर बेस्ट थी कम्पनी ने IDC कॉंसेट पर बेस निसान लिफ्ट को डिजाइन किया है जिसमें सिगनेचर ग्रील, स्वेफ्ट बैक LED हेडलैम और नया बंपर दिया है जिसमें LED लैम्प लगे है नई लिफ्ट को डिवल टोन कलर आप्शन मिलेगा जो इस इलेक्रिक कार को पहले से ज़ादा स्पोर्टी बना देता है इसमें स्पेशिली डिजाइन 17 इंच के अलाई विल्स दिये गया है कार में पूरी तरह से नया इंस्ट्रूमेंट कलस्टर दिया गया है जो फुल्ली डिजिटल है इसके सेंटर कंसोल में 7 इंच की टस्क्रीन इंफो टेंडमेंट सिस्टम है ये एंड्रोइड आटो और एपल कार प्ले को सपोर्ट करता है इसमें क्लाइमेट कंट्रोल जैसे फीचर्स भी है कार में प्रो पाइलेट आटोनमस ड्राइविंग टेकनोलजी का इस्तमाल किया गया है जो आटोमेटिक स्टेरिंग और ब्रेक को कंट्रोल करती है कमपणी ने इसमें e-padle टेकनोलोजी का भी इस्तमाल किया है जो इसे आउटोमेटिक गती प्रदान करेगा और रोकेगा भी वो भी सिर्फ एक पैडल के इस्तमाल से दुनिया में सबसे जादा बिकने वाली इलेक्ट्रिक कार निसान लीफ इसी साल भारत में लॉंच होगी। 1540 mm है जबकि इसका विल बेस 2700 mm का है। लीफ में EM57 इलेक्ट्रिक मोटर लगी है जो 150 PS की अधिकतम पावर और 320 Nm का टॉर्क देती है। वही इसमें 40 किलोवैट की लिथेम बैटरी पैक लगा है। लीफ की बैटरी स्टैंडर्ड चार्जर पर फूल चार्जिंग में 16 घंट जबकि 6 किलोवैट चार्जर पर 40 मिनिट में 80% तक चार्ज हो जाती है। निसान का दावा है कि लीफ सिंगल चार्ज में 400 किलोमिटर की दूरी तै कर लेती है। मारूती ने फ्यूचरो ई कॉंसेट मॉडल से आटो एक्सपो 2020 में परदा उठाया है। फ्यूचरो ई की डिजाइन कूपे कार की तरहा लगती है। एक्स्टेरियर पर शार्प लाइन्स होने के बावजुद भी इसकी डिजाइन फ्रंट से लेकर रियर साइड तक एक जैस उपर तयार किया गया है। इसमें कई स्क्रीन्स दिये गया है जो अलग-अलग फिचर्स को कंट्रोल में मदद करती है। गाड़ी के फ्रंट पर दी गई दो सीटे रियर पैसेंजर की तरफ टर्ण हो सकती है। ऐसमें कहा जा रहा है कि इसमें ऑटोनमस ड्राइविंग तक इस टेकनोलोजी का इस्तमाल होगा। फ्रेटा की तरह दिखने वाले इस कॉंसेप्ट मॉडल की लॉंचिंग को लेकर फिल्हाल कोई खुलासा नहीं किया गया है। हाला कि कम्पनी ने ये जरूर बताया है कि ये कॉंसेप्ट मॉडल भविशमय तयार की जाने वाली SUV की जल हो सकती है।